Hello friends, welcome back to my channel. स्वागत है आप सभी का मेरे सुपर लोक गीत चैनल में। दोस्तों, आज की इस video में हम बहुत ही खास टॉपिक पर बात करने वाले हैं कि बच्चा का जो सिर होता है, गर्भ में जो शिशु पल रहा होता है, उसका सिर किस तरफ रहता है, लड़का का किस तरफ रहता है, लड़की का किस तरफ रहता है, राइट या लेफ्ट, दाएं या बाएं। तो दोस्तों, आपने भी बहुत सारे सोशल मीडिया पे भी देखे होंगे कि मतलब बच्चे के बारे में कि बच्चे का सिर लड़का इस साइड रहता है, लड़की का सिर इस साइड रहता है। तो मतलब ये कितना सच है और मेरे ऊपर ये कितना सही साबित हुआ था। तो दोस्तों, इसकी जानकारी इस video में हम देने वाले हैं। चैनल पर पहली बार है, चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड में बेल आइकन बटन को प्रेस करें मेरी आने वाली सभी ऐसी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए, क्योंकि मैं प्रेगनेंसी से रिलेटेड वीडियो हर रोज़ अपलोड करती हूँ। तो दोस्तों, वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आया करे तो प्लीज़ इसको लाइक भी किया करो और शेयर भी किया करो। इससे क्या होता है कि हमें आपके आप जो हमारा लाइक करते हो, हमें कॉन्फिडेंस मिलता है, हमें हौसला बढ़ता है और हम नए नए टॉपिक पर आपके लिए वीडियो लाते रहते हैं। तो दोस्तों, हम बेटा बेटी में भेदभाव नहीं करते, जैसे कि मैं हर वीडियो में बोलती हूँ, हमारा बेटा बेटी में कोई भेदभाव करना नहीं है, ना ही हम इस चीज़ों को बढ़ावा देते हैं। हमारे लिए बेटा और बेटी दोनों ही एक समान है। फ़र्क सिर्फ इतना है कि सिर्फ और सिर्फ हमारा बनाने का मकसद है कि आप जिज्ञासा और उत्सुकता को कम कर सकते हैं। बाकी इसको बिल्कुल इस video को देख के सौ परसेंट श्योर बिल्कुल भी ना हो। बाकी मैं इस video में डिस्कस करने वाली हूँ। तो दोस्तों, जैसे ही आपको पता लगता है आप माँ बनने वाली हैं, तो आप क्या करती हैं, फर्स्ट सेकंड टाइम पर भी आपको सेकंड थर्ड टाइम पर सोनोग्राफी के लिए जब जाती हैं तो उस टाइम बच्चे की जो पोजीशन होती है, बच्चा अगर लेफ़्ट राइट में है, लेफ़्ट में है, राइट में है, सीधा है, उसी जहाँ वो कंफर्टेबल महसूस करता है उसी टाइम सोनोग्राफी में वो चीज़ आ जाती है कि बच्चा किस साइड है। तो इससे इसका कोई मतलब नहीं होता है कि लड़के इधर रहता है लड़के का सर तो ये लड़का है, अगर इधर रहता है लेफ़्ट साइड रहता है तो लड़की है, राइट साइड रहता है तो लड़का है। इससे कोई इसका मतलब नहीं होता, कोई रीज़न नहीं होता है। तो दोस्तों, ये तो हुई सोनोग्राफी की बात, बच्चे की बात। मैं अपनी बात करूं और जो दादी नानी अक्सर बताती हैं, वो क्या करती हैं, पहले के ज़माने में सोनोग्राफी नहीं होती थी तो वो क्या करती थी, बच्चे का सर देखती थी, पूछती थी कि किधर है बेट, किधर बच्चा किक ज़्यादा कर रहा, तो उसके अनुभव से वो बताती रहती थी। उनका अनुभव भी अपनी जगह बिल्कुल सही है। तो दोस्तों, होता क्या है कि वो बताती हैं, उनकी बात में कितनी सच्चाई है, उनकी बात में कितनी सच्चाई। जैसे उनका कहना होता है कि राइट साइड अगर बच्चा ज़्यादा वेट आपको लगता है, छठवें सातवें और आठवें महीने बहुत ज़्यादा वेट लगता है आपको, और राइट साइड ही बच्चा ज़्यादा मूवमेंट हलचल करता है, तो ये लड़का होने का लक्षण माना जाता है।
लेफ़्ट साइड होता है तो ये लड़की होने का लक्षण माना जाता है। तो दो, दोस्तों मेरे ऊपर ये कितनी सही साबित हुई थी, मैं अपनी बात करूँ तो जब मैं सोनोग्राफी कराने गई थी तो मेरे जो बच्चे का सर था वो लेफ़्ट साइड था, लेफ़्ट साइड था। और जो मेरी दादी माँ जो हमें बताती थी गांव में पूछ पूछ के, तो उन्होंने मुझे राइट साइड जब मैं बताती थी कि जब मैं सोनोग्राफी कराने गई थी, जैसे कि मैंने बताया आपको लेफ़्ट साइड था, और जब मैं सातवें आठवें महीने की बात करूँ तो मेरा राइट साइड ज़्यादा वेट रहता था बच्चे का, तो हेड उसका इधर ही रहता था, इधर ही किक ज़्यादा मारता था। तो दादी माँ कहती थी कि मतलब लड़का होने वाला, तो मुझे बेबी बॉय हुआ था। तो इसमें जो सारी सच्चाई सारी सच्चाई थी वो मैंने आपको बताई कि जब मैं तीसरे महीने पे गई थी तो मेरे बेबी का वेट किस साइड था और बच्चा जहाँ रिलैक्स फील करता है वो वहीं रहता है, तो वो हेड डाउन उसका जो हेड था ज़्यादातर मेरे वो लेफ़्ट साइड में था जब तीसरे मंथ पे थी। और जब मेरे सातवां आठवां महीना चला तो लेफ़्ट साइड में था, तो मुझे लड़का हुआ था। और मेरी दादी माँ की बात बिल्कुल सही निकली थी मेरे ऊपर। तो ज़रूरी नहीं है कि हमारे ऊपर ये सही निकली हो तो सही हो। बाकी आप इस video को देख के सीरियस ना हो। जय श्री कृष्णा।